गुद आफ्टनु नमस्कार विवर्ज मैं कृती वटे राजूर चुकी हूँ आप सभी के साथ और आप हमें देख रहे हैं PME विद्या के चानल नमबर दस पर ये साइंस सेशन का टाइम है सॉलुशन, सस्पेंशन और कोलॉइट पे आज हम बहुत डिटेल में चर्चा करने वाले हैं विद प्राक्टिकल्स डिसकेशन रहेगा और एक बहुत खास में माना आज हमारे सा स्टूडियो में हैं उपस्तित है मैं परेचे कराना चाहूंगी आप सभी से डॉटर अविजोट संतुजी का आप पीजटी के मिस्ट्री है नव्युक स्कूल जेली से बहुत-बहुत स्वागत है आपका थांक्यू सो मच मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, टीचर साथियो, टीचर ट्रेनीज और टीचर एडुकेटर्स का नमश्का जी, आज की इस सेशन को हम बिगन करें उससे पहले कुछ जानकारियां जो आप सभी के लिए है इस सेशन के बीच में अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हमसे जरूर पूछे हमारा टोलफी नमबर डायल करके हमें बताएं इस प्रोग्राम को अगर यूट्यूब पर देखना चाहते हैं तो NCRT के ऑफिशल यूट्यूब चैनल पर जाएं और वहां भी लाइफ चाट बॉक्स में आप अपने सभी सवाल हमें फेज सकते हैं एक और जरिया जिसके थूर आप हमसे सब परक साथ सकते हैं अपने सभी प्रसंदू आपका सेशन हमेशा से अक्तिविटीज खेल खेल के जरिये हम साइंस पड़ा देते हैं अपने सभी बच्चों को आज स्पेशल क्या है है हाँ जी तो आज प्यारे बच्चों मैं लेकर राएं हूँ आपके सामने कुछ मज़धार अक्तिविटीज और आपके स the learner will plan, conduct investigations to arrive at and verifying facts to seek answers to queries on their own and after going through this session the learner also differentiates materials, objects, processes etcetera based on properties to chaliyai without wasting any more time let us start with the activities and as you can see we have three beakers here. So I have brought in front of you three mixtures This beaker A, beaker B and beaker C Beaker A में जो है वो नमक घोला हुआ है Beaker B में हमने थोड़ा सा स्वाइल पानी में मिक्स किया हुआ है और इसको हमने स्टर कर दिया था And beaker C में हमने थोड़ा सा दूद मिलाया हुआ है As you can see the solution Now, बच्चो जैसे कि आप ये देख रहे हैं हमको अब ये छोटा से इंवेस्टिगेशन आप जो करेंगे घर पे इसका प्रयोग करेंगे और आपको ये जानके मुझे बताना है इसको करके कि whether which of these is heterogeneous mixture and which of these is homogenous mixture तो अगर आप हम बीकर A से शुरू करते हैं So in beaker A, as you can see, it is a very clear mixture It's very clear, yeah Kirti, इसमें मैंने नमक डाला था तो एक पहली है जो बूचनी है कि नमक कहां गया नमक तो इसमें डिजॉल हो गया है So नमक आपको दिखाई नहीं दे रहा लेकिन ये पानी अगर आप चखेंगे तो नमकीम होगा लेकिन यहां पे मैं बच्चों को ज़रूर बता दू कि कभी भी कोई भी जब experiment कर रहे हैं आप लाब में या कहीं पे भी तो आपने कोई चीज चखनी नहीं है और हमेशा आपने टीचर या बड़ों की निगरानी में करनी है Kirti, अगर आप लेमोनेट पीएं अगर मैं आऊं आओ आओ आप लेमोनेड बनाए और लेमोनेट को आप चखें तो यहा ऐसा होगा कि लेमोनेट काए एक सिप हमने लिया और वह जो है थोड़ा सा जादा नमकीन और इसमें मी необходимо है और दूसरे सिप में कम? कैसा होता है नहीं वो एवन रहेगा जैसा हम पीरें थ्रू आउट वो ऐसे हमें टेस्ट देगा आटली, so that means the taste will be same in every sip so this goes to show that this type of solution जिसमें हमने salt mix किया है या इसमें अगर हम शुगर भी mix कर लेते हैं जो शुल्यूट जिसको हम कहेंगे छोटी मात्रा में होता है उसको जब हमने mix किया तो यह evenly distribute हो गया पूरे bulk medium में और इतने छोटे-छोटे कड़ों में तूट गया कि यह कंड आपको अपने naked eye से दिखाई भी नहीं दे रहे तो इस तरीके के mixture को हम लोग कहते हैं homogeneous mixture ठीक है? This is homogeneous, right? Yes, so यह homogeneous mixture है जो कि liquid में बनाया गया है अब कई बर liquid में जो बना हुआ mixture होता है, liquid में हम या तो solid गोल सकते हैं या हम liquid में liquid भी गोल सकते हैं और liquid में हम gas भी भोल जो है उसमें mix कर सकते हैं जैसे कि soda water होता है, that is also a solution, right? Now, we have to see, observe this mixture, यह mixture जो है जिसमें की हमने soil गोली हुई थी Are the particles visible in this? Yes, very much. You can see the particles, that means the particles of soil are big enough for you to see them. अब थोड़ा सा ऐसे दिखाएं हमारे व्यूर्स के लिए देखने के लिए असानी रहेगी कि सभी particle जो है वो visible है तो यह क्योंकि visible है तो यह हम कहेंगे this is a non-homogeneous mixture and in these non-homogeneous mixture in which the particles settle down or they remain suspended in the bulk medium, then such a mixture is known as heterogeneous mixture. तो यह आपने पता लगा लिया कि जहां पे particles जो हैं वो दिखाई नहीं दे रहे हैं इतने बारीक हैं कि वो घुल मिल गए हैं दोस्ती कर ली उन्होंने और आपको बिलकुल दिखाई नहीं दे रहे वो तो हो गए homogeneous mixture. तो अब ऐसे mixtures, देखें आप अपनी definition भी बना सकते हैं कि ऐसे mixtures जहां पे the solute particles are so small that they get evenly distributed and they form a uniform composition. तो उनको हम लोग कहते हैं true solution, isn't it? ओक होगे हमरे एक और नाम आया है true solution. So, ऐसे true solution बहुत होंगे, आपने आसपास काफी true solutions आप देखते होंगे, जैसे कि लेमिनेट की बात करी, हमने soda water की बात करी, तो क्या आपको और ये जानके आपको हैरानी होगी, कि जो कुतब मिनार के पास iron pillar है, क्या हम उसको भी solution कह सकते हैं? आप ये जरूर पहली है, वो पहली मुझे नहीं लगी पर ये जरूर पहली है, तो अब इसका भी जबाब आपसे चाहेंगे, कि एक solid कैसे solution कहा जा सकता है? कई बार क्या होता है, कि यूशली वी अल्वेस थिंग that solution means, it's a mixture of liquid in liquid, or solid in liquid, or gas in liquid, but it can be a mixture of metal and metal, or metal and non-metal to make an alloy, that means solid or solid भी मिलकर solution बना लेते हैं. तो ये अब आप देखे कि iron pillar को क्या हम solution की category में डाल सकते हैं? आप मुझे लगता है, डाल सकते हैं, आप कहा जा सकता है? और जो हमारी चारों तरफ ये air है, क्या ये air solution नहीं है? क्या ये homogeneous mixture of gases नहीं है? बिल्कुल है. तो चलिए हम अपना investigation थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए, कि जहां पर particles का size थोड़ा बढ़ा होता है, बच्चों, उसको हमने बोला heterogeneous mixtures and they are since non-homogeneous mixtures, they are called as suspension. तो चलिए हम फटा-फट इसको record कर लेते हैं, because for students to be able to record their observation, whatever they study, that is very important. तो देखे, ये हमने जो है, एक table तयार किया हुआ है, इसको मैं रख देती हूँ, और इसको हमने record करना है ऐसे table पे, जिसमें solute salt था, तो वो हमारा homogenous था या heterogeneous, फटा-फट लिख दिया हमने, homogenous है, और जिसमें solute soil था, क्योंकि वो घुला नहीं था, that was heterogeneous, तो इस तरीके से बच्चों, आपको tabular form में अपनी findings को लिखना भी आना चाहिए, and which type of mixture it has been formed, जो homogenous है, that was true solution, and जो soil के साथ था, जिसमें particles बैट के, that is suspension, So, यह आपने अपनी findings को note down कर दिया, तो चलिए, अभी हमने beaker C के बारे में कोई बात नहीं करी है, तो इस beaker C में जो भी हमारा mixture है, तो इसको भी चलिए, हम लोग categorize करें कि यह homogenous है, या heterogeneous है, तो इसके लिए, भी कुछ हमें investigations करने होंगे, तो चलिए, देखें, एक दूस अब हमारे पास चार properties रहेंगी, चार properties हमारी है, transparency, stability, filtration and tindle effect, यह चारो properties के अधार पर हम लोग फर्दर जो है, हमारे suspension, colloid और जो हमारा C का mixture है, उसके बारे में पता लगाते हैं, तो देखिए, यह mixture हमारा पारदर्शी है, यह पारदर्शी है, जी इस transparent है, बिल्कु यह transparent ह तो यह हम इसके उपर फटा फट लिख देते हैं अपना, कि यह हमारा transparent है, right, और हमारा क्या यह B वाला transparent है mixture, अगर हम इसको इस तरीक ऐसे करें, no it's not transparent, it is not transparent, it's not clear, so that means यह हम कह सकते हैं, हम फटा फटा फट लिखते हैं, यहापे, it appears opaque, isn't it, right, और यह कैसा है, यह वाला जो I can say, so आपको यह term पता है, हमारे छोटे बच्चों को शाद यह term ना पता हो, तो translucent मतलब यह थोड़ा सा termidity है, इसमें, मुझे translucent बिलकुल ध्याना है, जिसमें कि बहुत जाद ना वो opaque हो, ना transparent हो, that is translucent, तो यह हमारा translucent आ गया, चलिए, अब stability की बात अगर हम लोग करते हैं, so which of these mixture is stable, stable को जानने के लिए हमें यह देखना है, कि जो इसमें नमक घुला हुआ था, since the particles are so small, कि they have, can you see the particles, you cannot see them, have they settled down at the bottom, no, no, they have not settled down, so that means it's a stable mixture, इसको stable mixture कहेंगे, और यहां पर देखिए, यह जो soil particles है, यह settled down हो गए है, so since they have settled down, that means यह stable नहीं है, तो यह हमारा stability की, अगर हम लोग बात करें, comparison करें, so यह stable हुआ ए, और यह unstable हुआ, और इसकी क्या बात करेंगे, इसमें देखिए, यह तो turbid mixture था हमारा, और इसमें भी, the particles जो हैं, जो दूद के करें, they are dispersed in the bulk medium, they are, but I mean, color तो इसका change हुआ है, तो हम इसको किस category में डालने मने हैं, तो इसको किस category में डालेंगे, एक तो यह, पहली बात तो इसको homogeneous, कहें या heterogeneous, homogeneous जो है, वो uniformly distributed हो सकता है, और यह transparent है, right, अब इसमें जो हैं, particles, अच्छा, एक यहां प A और B है, जो homogeneous and heterogeneous हमारा यहां पे solution or suspension बना है, यहां पे दो components, जो छोटी मात्रा में होता है, that is, solute, और जो बड़ी मात्रा में जिसमें घोला गया है, उसको हम solvent कहते हैं, और यह जो हमारा तीसरा mixture है, यहां पे हमने दूद डाला था, थोड़ी सी मात्रा में, तो यह जो है हमारा stable, जो है, इसको हम कहेंगे, because इसमें particles settle नहीं हो रहे हैं, तो यह हमारा stability की बात हो गई, now coming to the third criteria, इसको और थोड़ा सा हम लोग विस्तार से पढ़ ले, तो यह हम लोग को, जो आपने यह बात पूची है, colloid की, इसके लिए हमें प्रियोग करना पड़ेगा, and that is filtration, त जब मैंने थोड़ी देर बाद यहां पर यह प्रियोग कर लिया था, क्योंकि यहां time की कमी है, तो इसको अगर हम लोग, mixture यह भी है हमारा, इसको अगर मैं इस तरीके से, इस setup में डालते हैं, यह filter paper है, कोन में लगाया हुआ है, जैसे की बच्चे देख पा रहे हैं, तो य very clear filtrate is being obtained, and now my question is that, can you see, can you see if any residue is being left or not on the top, तो यह हम लोग को एक और criteria है, filtration का, कि यह हमारा जो है, क्या इसमें residue बन रहा है, तो यह हमारा, तो यह भी क्या हम अपने viewers को दिखाना चाहेंगे, कि filter paper पे residue कैसे form हो रहा है, जो भी solid particles थे, हां, तो यह दो मिने, इसको पूरा हो जाने देते हैं, और फिर हम लोग इसमें देखते हैं, लेकिन यह आन के साथ मैंने प्रयोग कर लिया था, और हमारे को filter paper में देखिये, यह जो A वाला है, इसमें अगर आप उपर के camera से दिखाना चाहेंगे, तो देखेंगे कि filter A जो है हमारा, यह वाला, इसमें क्या कोई residue है, इसमें कोई भी residue प्राप नहीं हुआ है, तो यह हम खोल के भी दे यह हमारा process मेंने किया था, यह C का था, और C पे भी जो है कोई residue प्राप नहीं हुआ था, जबकि यह तकरीबन अब हमारा हो चुका है, और यह हमारा B का हमने किया था, इसमें देखिये, अगर टॉप कैमरा से दिखाएं, तो आप देखेंगे कि क्या कुछ जो इसमें soil थी B वाले में, तो क्या इसमें ऊपर आ गई है, सेपरेट हो गई है, जी, इसमें पार्टिकल्स आ रहे है, इसमें पार्टिकल्स जो है हमारे सारे soil के ऊपर एकत्रित हो ग is obtained, तो यह हम लोग जो है, हमारा filtration process जो है, यह भी बहुत एक important criteria है, to differentiate between A, B and C, तक्रीबन हम लोग अब बहुत close आ चुके हैं, इनको differentiate हम लोग कर पाएं, तो इसको मैं note भी हम लोग करवाना चाहेंगे बच्चों से, हाँ, तो बच्चों यहाँ पर हमने जो किया, अभी stability का हम लोग लिख लेते हैं, stability का नहीं लिखा गया, इसको side करना पड़ता है, हाँ जी, so यह हमारा mixture stable था B वाला, क्योंकि इसमें कोई भी चीज़ सेटल नहीं हुई थी, A वाला, B जिसमें soil था, वो unstable था, because soil batch गई थी, और C वाला जो है, उसमें dispersed था, milk के जो particles है, fat, तो यह हमारा quite stable में आ जाएगा, right, अच्छा, अब filtration हम लोग कड़ चुके हैं, तो बच्चों को बहुत important होता है, यह सिखाना कि they should be able to observe, and then note down their findings, so हमारा यह filtration में अगर हम कहें, तो कोई residue नहीं आया था, in case of A, A में हमारा जिसमें salt था, और B में residue आया था, मिठी जो है, वो उपर रह गई थी, और C जो है, उसमें कोई residue नहीं था, तो अब हमने तीन criteria पढ़ लिये हैं, coming to the last criteria, अब बहुत ही interesting एक हम लोग दिखाने वाले हैं, यहाँ पर मैं चर्चा करूँगी, एक scientist थे, टिंडल नाम के, जॉन टिंडल, और यहाँ पर बच्चों आप जरूर से जब भी किसी scientist के बारे में पढ़ें, तो कोई चित्र उसका scientist का sketch बनाने की कोशिश करें, और उसके जरूर से जाके पढ़िए कि वो childhood में कैसे थे scientist, जब वो आपकी उमर के थे, तो वो क्या करते थे, उनकी कैसी सोच थी, वो इतने curious nature के थे, या उन्होंने आप भी एक दिन scientist बन सकते हैं, तो ये जरूर से थोड़ा सा art integrated learning को भी लेके आएं, teacher educators से मेरी दर्खवास्त है, तो चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते अपनी investigation को, और एक और पहली बूचते हैं, कि अगर हम यहाँ पे torch लेके आएं, तो जो टिंडल था scientist, उनके मन में एक जग्या से आई, और उसने क्या किया, एक torch जो है, वो तीनों solutions में, जैसे हमारे हाँ solutions बने हुए हैं, उसमें जो है, जब पास करी, क्योंकि यहाँ पे बहुत रोश्नी है, तो यह वाली torch जो है, शायद हमारा ठीक से जो हम दिखाना चाहरे हैं, वो ना दिखाई पड़े, तो इसलिए हम, एक dark room में अगर हम इसको करेंगे, तो शायद, बिल्कुल, तो मैं क्या करूंगी, यहाँ पे, मैं laser light ले आई हूँ, इससे बहुत clearly दिखाई दे जाता है, तो यह देखिए, हम अगर एक हो हम करें, और यहाँ पे मैं अगर रोष्णी डाल रही हूँ, अगर camera capture कर पाए, एक हो, तो यह देखिए, क्या आपको रोष्णी का कर्ण जो है, यहाँ पे path दिखाई दे रहा है बच्चो, आपको नहीं दिखाई दे रहा, और यह, क्रिती, आपके लिए मैं थोड़ा सा उपर खर कर रही हूँ, यह देखिए, ऐसे, क्या आपको रोष्णी, mixture के अंदर जाती हुई दिखाई दे रही है, जी मैं देख पा रही हूँ, क्योंकि मैं शाद करीब बैठी हूँ आपके, तो शाद इसलिए मुझे दिख रहा है, एक एक, I can see a line, अरे, रहा है, पाथ, जो है, क्या, चलिए, चिक है, पाथ, कुझे नहीं दिख रहा है, मुझे दॉट जैसे जरूँ दिख रहा है, तो यह बहुत ही अच्छे से, क्योंकि बच्चे भी हमारे इसी तरीके से, जो है, वो सवाल जवाब करेंगे, चल जाती होई नजर आ रही है, अब अगें कंपेर कर लेते हैं, तो आपको clarity आएगी, यह दिखे, यह हमारा है, इसमें पाथ हमें नहीं दिख रहा है, जे, पाथ of light, when we are directing the beam into the mixture, can you see the path of the light? In the case of A, we cannot see, in case of B, the path is visible, and in case of C, let us see, यह देखे, it is visible, isn't it? Yes, और यहाँ पर इसको investigation को further आप ले जा सकते हैं, और अगर आप देखें, कि अगर मैं इसको तो ज़्यादा हम dilute कर दें, तो क्या हमको path of light clear ज़्यादा दिखाई दे रहा है, so and and so forth, तो यह आपके जो है, छो है, छोटे-छोटे investigations के साथ, आप पता लगा सकते हैं, कि कौन सा, जो है, scattering of beam कर रहा है, now, बच्चो, यह जो अभी आपने देखा, so this effect of scattering the beam of light, this is called Tyndall effect, और यह दिया गया था John Tyndall के द्वारा, तो यहाँ पे जो है, जो टिंडल effect, जो हमारे colloid particles हैं, क्योंकि इतने बारीक particles होते हैं, तो वो टिंडल effect दिखाते हैं, तो इसको जो हम लोग अपना final अपने चार्ट में फिर से इसको note कर लेते हैं, ताकि हमारी findings जो है complete हो जाएं, जी, जो टिंडल effect, homogenous जो पहले वाला था, does not scatter beam of light, क्योंकि आपको last में dot दिख रहा था, जो बी वाला था, it scattered beam of light, जी मैं चाहूंगी थोड़ा सा recall हमारे सभी viewers करें, हाँ जी, जी, A, B और C सभी categorically हमने बाटा हुआ है, हाँ, तो ये जो है, आप लोग में बच्चो इस तरीके से अपनी findings को जो है communicate करना है, writing में in tabular form also you can do it and therefore because beaker A was homogenous, transparent, stable, it did not have any residue while filtration, did not scatter beam of light, so it is categorized into a solution, we can say it is a solution, so आप लोग को अप solution की definition रटनी नहीं है बच्चो, आप लोग जो खुद investigate करेंगे, उसी से अपनी खुदी definition बनाएंगे, that solution is a homogenous mixture which is transparent, the particles cannot be seen by naked eye, they are very stable, mixture is stable, it does not have any residue on filtration, does not scatter beam of light, तो ये आपका solution होगा, ठीक है, उसी तरीके से जो solution B था, देखे, वो heterogeneous था, it appeared opaque, it was unstable, residue was obtained and it scattered beam of light, तो ऐसे mixture को हम कहते हैं, suspension, तो इस constructive approach के द्वारा यदि आप अपना learning करें, तो इतल भी interesting also, और C वाला, it is heterogeneous, translucent था, quite stable था, residue नहीं आया, and it formed, it gave Tyndall effect and therefore it is termed into a colloid, it is a colloidal solution, तो एक ये हमारा हो गया, और बच्चो ये जो तीनो solutions आज आपने देखे, that means, they differ in the size of their particles, so इसमें जो है हमारा ये वाले में, particle size is very very small, it is one nanometer और आप explore करिये, और आप different different type के solutions बनाएए, आप copper sulfate का solution बना सकते हैं, आप घर में alum है, उसका solution बना सकते हैं, और आप कोई भी अपना mixture बनाएए और इसको categorize करने के कोशिश करिये, whether it will be a solution, a suspension, आप chalk powder को भी जो है, उसको powder बना के, उसको आप try करिये, वो filter हो रहा है, नहीं हो रहा, filtration process सीखिये, तो in a fun way जो है, आप इसको जो है, अपने topic को learn करेंगे, और last में, जब भी आपने अपना topic जो है, वो पढ़ लिया है, तो try to summarize it children, so we can summarize it, like here I have done, in this form, it is the concept map, concept map में जो आपने पढ़ा है, उसको पूरा हम लोग recap कर सकते हैं, that we studied today, mixture, they are of two types, homogeneous and heterogeneous, solution was homogeneous kind and heterogeneous mixture, जो हमने दो टाइप के देखे, colloid देखा और suspension देखा, और उसकी सारी properties जो है, जिस तरीके से यहां देखाए गई है, कि solution was transparent, residue नहीं था, solute जो है, that was dissolved in the solvent, यह सारा आप इस तरीके से concept mapping जरूर करिए, और इस तरीके से आप अपना पूरा topic summarize कर सकते हैं, बिल्कुल, और इसके लिए बहुत ज़्दा efforts करने की कोई ऐसी जूरत नहीं है, Dr. Sandhu, यह सब ही वो चीजे थी जो घर में, हमें, kitchen में भी infect available है, sugar solution हम बना रहे हैं, salt solution बना रहे हैं, तो ऐसे करके, छोटे-छोटे खेलों के जरीए, जैसे कि आप हर बार बताती हैं, ऐसे complex topic को भी जो साइन्स के वो पढ़ा जा सकता है, सीखा जा सकता है, आज studio तक आने के लिए, इतना खुबसूरत, wonderful सेशन कंड़ा करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, तैंक्यू, और viewers, आप से गुजारिश है कि आप PME विदे के साथ बने रहें, और भारत सरकार इस समय अजादी का अमरित महुतसव मना रही है, जिसमें विभिन कारेक्रमों के आयोजन किये जा रहे है, ऐसा ही एक आयोजन है, जो कि राष्टरगान सभा है, जिसमें आपने अपना खुद का एक वीडियो बनाना है, राष्टरगान गाते हुए, और उसको भेजना है आपने www.rashrgan.in पर, आपके TV स्क्रीन पर ये दिख रहा है, आपको इस पर आप अपना वीडियो बना कर भेज सकते हैं, आज के सेशन के लिए, Dr. Sandhu आपका बहुत बहुत धनेवार, और आप हमारे साथ PME विदा के चानल नमबर 9 पर बने रहें, अगले सेशन में इंग्लिश का एक टॉपिक लेकर आ रहे हैं आपके लिए, कई ना जाएं बने रहे हैं, आ रहे हैं लोटकर एक छोटी सेंद्राल के बाद,